कोईले से जूड़ी एक और बड़ी ख़वर आ गई है चत्रा से आमरपाली परियोजना संचालित होती है आमरपाली परियोजना में CBI ने छापा मारी की है तन्डवा में संचालित आमरपाली कोल परियोजना से दो लोगों को दिस्पेच के दो लोगों को CBI ने गिरफतार कर लिया है रिश्वत लेता हुए डिस्पेच आफिस से दो लोगों को गिरफतार किया गया है और इस पर जादा जनकारी के लिए हमारा सही होगी शैलेश चत्रा से फोन लाइन पर जुड़ रहे हैं सेलेश कितने की रिश्वत ले रहे थे अधिकारी डिस्पेच के अफसर बताए जा रहे हैं कितना पैसा गुंस लेते कुन पकड़ाया है यह सी बी अभी साफ तोर पर बोलने से इंकार कर रहे हैं लेकिन सी भी है कि तीन गाड़ी में बारे से चौदर लोग सवार होके यहां पूरा डिस्पेच ओफिस पूरा अपने कप्चर में करके पूरा का स्टडी लेके पूछ ताच कर रहे हैं डिस्पेच ओफिस के दो लोगों को अगर गिरफ्तार किया गया है तो मामला साफ है कोईले के अवाइड ट्रांस्पोर्टेशन को लेकर रिश्वत ले रहे होंगे निश्चीत तोर पर ओवरलोडिंग कोईला निकाला जाता है डिस्पेच का काम वही होता है कि कही ने कही से वो पूरी पूरे के पूरा डेमो पूरा मेमो मिंटें करते हैं और उसके eaten dispatch का परमिशन देते हैं डिस्पैच ओफिस के लोगों के गिरफतारी से साफ है कि आमरपाली कोल परियोजना में ओवर्लोडिंग कोईला चलाया जा रहा है ट्रांस्पोर्टरों की मनमानी चल रही है बहुत धन्यवाद सेलेस हमार साथ जुड़ने के लिए जानकारियों के लिए कोल परियोजना संचालित होती आमरपाली कोल परियोजना अक्सर महां से शिकायते है आती रहती हैं डिस्पैच के लोगों की मिली भगत से ओवर्लोडिंग माल निकाला जाता है कहीने कहीने अज़्दीक के रेल्वे साइडिंग पर या ट्रांस्पोर्टेशन में जो भी माल लोड किया जाता है 30-10, 40-10 की गालई में 7-77-98 माल लोड़कर के निकाला जाता है डियो का खेल है डिस्पैच के कर्मियों को अधिकारियों को मोटी रिश्वत चढ़ाई जाती है और उसके बाद माल बाहर निकाला जाता है राजस को भारी च्छती होती है ट्रांस्पोर्टरों की मनवानी चल रही है डिस्पैच आफिस के कर्मियों की गिरफतार इस बात का साफ खुलासा करती है बैरहाल